तो सबसे पहले तो आप Cody Rhodes का ये वाला ट्वीट देख लो, जिसमें Cody Rhodes ने अपनी पूरे जनवरी महीने का पूरा शेड्यूल शेयर किया है। ऑलमोस्ट 14 से लेकर 15 अपीयरेंस होने वाली है Cody Rhodes की इस महीने के अंदर। मतलब यार Raw, SmackDown and live shows हर जगह पर Cody Rhodes काम करने वाले हैं। क्या ही यार बिजी शेड्यूल है इस बंदे का। एंड दूसरी तरफ है Roman Reigns, जिनकी पूरे साल के अंदर टोटल इतनी अपीयरेंस होती है जितनी Cody Rhodes की एक महीने के अंदर अपीयरेंसेस है। तो इस चीज के लिए भाई Cody Rhodes को सल्यूट तो बनता है, जो बंदा इतना ज्यादा हार्ड वर्क कर रहा है Wwe के अंदर। इसीलिए ही तो इन सुपरस्टार को प्रोफेशनल रेसलर कहा जाता है। इसी के साथ साथ Brock Lesnar की रिटर्न डेट भी कंफर्म हो चुकी है कि वो कब रिटर्न आने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर आठ में। तो जो भी नए बंदे हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
I means video like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले बात करते हैं कल होने वाले Friday night smackdown के बारे में। सबसे पहले तो कल Roman Reigns and Nick Aldis के बीच टेंशन और भी ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि निक ऑल्डस ने अपनी मर्जी से ही फैटल फोर वे मैच को अनाउंस कर दिया था लास्ट वीक, और इसके बारे में Roman Reigns को नहीं पता है कि निक ऑल्डस ने ये काम कर दिया था लास्ट वीक पर। तो कल तो वही निक ऑल्डस की क्लास लगने वाली है बहुत गंदी वाली। और साथ ही साथ Logan Paul and Kevin Owens के बीच भी हमें सेगमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि इनका मैच भी रॉयल रंबल के लिए सेटअप हो चुका है। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, आपको स्मैकडाउन का रिव्यू यहीं पर देखने को मिल जाएगा हिंदी में। नेक्स्ट हम बात करते हैं Wwe के प्रीमियम लाइव इवेंट्स की। तो आप पूरी लिस्ट यहां पर देख सकते हो जो जो प्रीमियम लाइव इवेंट्स Wwe ने अनाउंस कर दिए हैं 2024 के लिए। तो रॉयल रंबल 27 जनवरी को फ्लोरिडा से, एलिमिनेशन चेंबर 24 फरवरी को पर्थ ऑस्ट्रेलिया से, Wrestlemania 46 और 7 अप्रैल को फिलाडेल्फिया से, बैकलैश 4 मई को फ्रांस से, मनी इन द बैंक 6 जुलाई को कनाडा से, एंड बैश इन बर्लिन इकतीस अगस्त को जर्मनी से। मतलब कि Wwe अब 2024 के अंदर ज्यादा से ज्यादा अपने शोज जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर करवाने वाली है। लेकिन हमारे इंडिया में कब कोई PPV होगा ये तो अभी भगवान ही जाने या फिर ट्रिपल एच ही जाने। अब बात करते हैं बीस्ट इनकारनेट Brock Lesnar के बारे में। तो रेसलिंग ब्लॉग्स वालों से किसी बंदे ने ट्विटर पर पूछा था कि भाई Brock Lesnar के क्या प्लान्स है Wwe के अंदर 2024 में। तो रेसलिंग ब्लॉग्स के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा हाई चांसेस है कि आपको रॉयल रंबल के अंदर एज सरप्राइज एंट्रेंट देखने को मिलने वाले हैं Brock Lesnar. And royal rumble के बाद फिर एलिमिनेशन चेंबर के लिए फिलहाल तो Brock Lesnar की बुकिंग नहीं है, लेकिन उसके बाद सीधा है Wrestlemania 40 के अंदर। एंड वहां पर आपको पता ही होगा कि Brock Lesnar का सबसे बड़ा रूमर्ड मैच कौन सा है, वो है गुंथर वर्सेस Brock Lesnar का। तो ये छोटी सी अपडेट थी Brock Lesnar से रिलेटेड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।